हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? मेरा नाम है आकाश और आज की हमारे इस वीडियो में हम सीखेंगे कि कैसे हम Salesforce, जिसमें एक लीड क्रिएट होते ही ऑटोमेटिकली Meistertask में एक न्यू Task Create कर सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए कि आप अपने आपके बिजनेस से रिलेटेड सारे लीड जो आपको अलग-अलग सोर्सेज से रिसीव हो रही है उन्हें Salesforce में स्टोर करते हैं, वहां क्रिएट करते हैं। और आप चाहते हैं कि जो आपकी Sales Team है, जिन्हें आप Meistertask में उनके टास्क, उनके लीड जिन्हें वो फॉलोअप करेंगे, जिन्हें वो अप्रोच करेंगे, वो टास्क असाइन करते हैं, तो Meistertask में आप न्यू लीड्स के डेटा को सेंड करना चाहते हैं, ऐड करना चाहते हैं, ताकि जो आपकी Sales Team है वो भी जान सके कि एक न्यू लीड जनरेट हुई है जिन्हें उन्हें अप्रोच करना है। सो यहाँ पे मैनुअली एक एक करके Salesforce में एक न्यू लीड जनरेट होने के बाद, क्रिएट होने के बाद उसके डेटा को Meistertask में एज ए न्यू टास्क किसी को असाइन करना काफी मुश्किल और टाइम कंज्यूमिंग टास्क हो सकता है। सो यहाँ पे आज की हमारी इस वीडियो में मैं आपके लिए लाया हूँ एक ऑटोमेशन, जिससे जैसे ही आपके Salesforce पे एक न्यू लीड जनरेट होगी तो ऑटोमेटिकली उस न्यू लीड के जनरेट होते ही, ऐड होते ही आपके Meistertask में एक न्यू Task Create हो जाएगा। है ना इंटरेस्टिंग? सो यहाँ आप मुझसे पूछेंगे कि आप ये कैसे कर सकते हैं। सो इस ऑटोमेशन को, इस पूरे प्रोसेस को सेटअप करने के लिए हम यूज करेंगे Pabbly Connect का। Pabbly Connect जो कि एक ऑटोमेशन सॉफ्टवेयर है। अब ये क्या है, कैसे काम करता है, ये मैं आपको इस वीडियो में बाद में बताता हूं अपनी स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस में। लेकिन सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि इस ऑटोमेशन को सेटअप करने के लिए आपको किसी भी तरीके की कोडिंग स्किल्स या प्रोग्रामिंग नॉलेज का होना जरूरी बिल्कुल नहीं है। एक नॉन टेक्निकल यूजर भी ये पूरा ऑटोमेशन बहुत ही इजीली सेटअप कर सकता है। तो चलिए मैं आपको ले चलता हूं मेरी अपनी स्क्रीन पे और बताता हूं आप इस ऑटोमेशन को कैसे सेटअप कर सकते हैं।
तो जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं, हम आ चुके हैं Pabbly Connect के डैशबोर्ड पे। इस डैशबोर्ड पे हम आए हैं अपने Pabbly अकाउंट में लॉगिन करके। अगर आप भी Pabbly पे अपना फ्री अकाउंट क्रिएट करना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दोस्तों आपको एक लिंक मिलेगी, जिस पे क्लिक करके आप भी Pabbly Connect पे अपना फ्री अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। और यहाँ पे मैं आपको एक और बात बता दूं कि Pabbly Connect आपको प्रोवाइड कराता है एक फ्री प्लान, जिसमें आपको हर महीने हंड्रेड फ्री टास्क अलॉट होते हैं। यानी कि अगर आपके इस महीने के हंड्रेड टास्क आप कंज्यूम कर भी ले तो आपको सेम हंड्रेड टास्क अगले महीने फिर से अलॉट हो जाएंगे। सो वापस आते हैं हमारे वर्कफ्लो पे। सो Pabbly Connect के डैशबोर्ड पे आने के बाद हम यहाँ क्लिक करेंगे क्रिएट वर्कफ्लो पे और देंगे इस वर्कफ्लो को एक नाम। तो एग्जाम्पल के लिए मैं अपने इस वर्कफ्लो को नाम देता हूँ Salesforce to Meistertask, Salesforce to Meistertask. Click करेंगे क्रिएट पे। क्रिएट पे क्लिक करते ही हमारे पास जो हमारा वर्कफ्लो है वो ओपन हो चुका है और इस वर्कफ्लो में हमें यहाँ दो विंडोज दिखाई देती है, एक है ट्रिगर विंडो, दूसरी है एक्शन विंडो। सो यहाँ पे ट्रिगर और एक्शन बेसिकली वो दोनों कॉन्सेप्ट्स है जिस पे ये पूरा ऑटोमेशन काम करता है, जिसमें ट्रिगर कहता है when this happens, यानी कि जब ऐसा हो, और एक्शन कहता है do this, यानी कि ऐसा करे, जब ऐसा हो ऐसा करे। सो आज के हमारे इस वीडियो के यूज केस में जब भी हमारे Salesforce पे एक न्यू लीड क्रिएट हो तो ऑटोमेटिकली मास्टर में एक न्यू Task Create करे।
तो सबसे पहले हम आएंगे अपनी ट्रिगर विंडो की तरफ और इस ऑटोमेशन को सेटअप करने का जो हमारा फर्स्ट स्टेप है, जो ट्रिगर इवेंट है कि जिस इवेंट पे जो होने पे हमारे पूरा ऑटोमेशन रन होगा, वो है Salesforce में एक न्यू लीड जनरेट होना, क्रिएट होना। सो यहाँ पे पहले अपने Salesforce अकाउंट में क्रिएट होली न्यू लीड्स का जो डेटा है उसे हम Pabbly Connect में कलेक्ट करेंगे एंड then उस सेम डेटा को सेंड करेंगे बाद में अगली अपनी अगली स्टेप में Meistertask को, ताकि हम वहाँ पे एक न्यू Task Create कर सके। तो सबसे पहले हम आएंगे ट्रिगर विंडो की तरफ और चूज ऐप में हम सर्च करेंगे Salesforce, Salesforce एंड then ये हमसे पूछ रहा है ट्रिगर इवेंट। तो यहाँ ट्रिगर इवेंट में हम सिलेक्ट करेंगे न्यू लीड, क्लिक करेंगे कनेक्ट पे। कनेक्ट पे क्लिक करते ही Pabbly Connect हमसे कह रहा है अपना Salesforce अकाउंट कनेक्ट करने के लिए। सिलेक्ट करेंगे ऐड न्यू कनेक्शन, क्लिक करेंगे कनेक्ट विद Salesforce पे। सो, क्योंकि दोस्तों मैंने अपने ब्राउजर में अपने Salesforce अकाउंट में ऑलरेडी लॉगिन कर रखा है, तो Pabbly Connect ने इस सेम अकाउंट को यहाँ पे डिटेक्ट कर लिया है। यहाँ पे बस हमें ये एक्सेस की परमिशन मांग रहा है, तो हम क्लिक करेंगे अलाउ पे एंड अलाउ पे क्लिक करते ही हम देखेंगे कि हमने सक्सेसफुली Salesforce और Pabbly Connect इन दोनों को ही आपस में कनेक्ट कर लिया है। Then ये हमसे यहाँ पूछ रहा है इंस्टेंस यूआरएल। तो यहाँ पे दोस्तों आप मुझसे पूछेंगे ये इंस्टेंस यूआरएल क्या है और इसे आप कैसे कलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम एग्जांपल देखते हैं कि यहाँ पे कुछ इस तरीके का होगा हमारा इंस्टेंस यूआरएल और यहाँ पे एच टी टी पी एस के और डॉट Salesforce के पहले हमें जो आपकी Salesforce अकाउंट का इंस्टेंस होगा वो एंटर करना होगा। तो यहाँ पे यहाँ नीचे दिए गए हेल्प टेक्स्ट को हम पढ़ते हैं। ये लिखता है, ये कहता है get your instance from setup, left side bar, company profile, company information, and then uh, search for instance. It look like AP16, AP12, etcetera. If your instance is AP16 then your URL is this. So यहाँ पे हमें कह रहा है कि हम इन, इन स्टेप्स को फॉलो करें अपने Salesforce अकाउंट पे ताकि हमें अपने Salesforce अकाउंट का जो इंस्टेंस है वो पता चल सके। तो हम वापस आते हैं Salesforce पे और यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ कि आप कैसे अपना इंस्टेंस पता कर सकते हैं Salesforce अकाउंट का। सो अपने डैशबोर्ड पे आने के बाद हम यहाँ क्लिक करेंगे सेटअप पे। सेटअप पे क्लिक करते ही या लेफ्ट साइड पे हमें कई सारे ऑप्शन दिखाई देते हैं, जिसमें से एक ऑप्शन है कंपनी प्रोफाइल का। हम क्लिक करेंगे कंपनी प्रोफाइल पे। कंपनी प्रोफाइल पे क्लिक करते ही सबसे पहला ऑप्शन आता है अपडेट योर कंपनी इंफॉर्मेशन का। हम इस पर क्लिक करेंगे और अपडेट योर कंपनी इंफॉर्मेशन पे क्लिक करते ही यहाँ राइट साइड पे हमें दिखाई देता है हमारे Salesforce अकाउंट का इंस्टेंस। तो जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं जो मेरा इंस्टेंस है वो है AP16। तो इस सेम इंस्टेंस के साथ जो यहाँ पे हमारा यूआरएल बनेगा वो कुछ इस तरीके का होगा। तो इस सेम यूआरएल को हम करते हैं यहाँ पे कॉपी और इसे करते हैं पेस्ट। अगर आप फॉर एग्जांपल आपके Salesforce अकाउंट का जो इंस्टेंस है वो EP12 या कुछ और है, तो यहाँ पे इस यूआरएल में EP16 की जगह पे आप वो इंस्टेंस ऐड कर ले एंड then आपका जो इंस्टेंस यूआरएल है वो कंप्लीट हो जाएगा। देन हम जैसे यहाँ save and send test request पे क्लिक करेंगे तो हमारे Salesforce अकाउंट में क्रिएट हुई सबसे रिसेंटली सबसे लेटेस्ट लीड जो होगी उसका डेटा Pabbly Connect यहाँ कैप्चर कर लेगा। तो यहाँ क्लिक करने से पहले हम वापस आते हैं Salesforce अकाउंट पे और अपने Salesforce अकाउंट पे एक न्यू लीड क्रिएट करते हैं। आएंगे लीड्स के सेक्शन पे एंड then click करेंगे न्यू पे।
ऐड करेंगे एक न्यू लीड की डिटेल्स। फॉर एग्जांपल मैं एक न्यू लीड का डिटेल्स ऐड करता हूँ जिसका नाम है Sam John. Sam John company है उसकी फॉर एग्जांपल IBM। Enter किया उसका फ़ोन नंबर, ईमेल एड्रेस और एड्रेस। सो बेसिकली यहाँ मैं क्लिक करता हूँ सेव। तो सेव पे क्लिक करते ही सैम जॉन इस नाम की एक न्यू लीड मैंने अभी अभी अपने सेल्सफोर्स अकाउंट में क्रिएट की है। अब हम वापस आएंगे Pabbly Connect पे और क्लिक करेंगे save and send test request पे। तो save and send test request पे क्लिक करते ही हमें यहाँ पे एक रिस्पॉन्स रिसीव हुआ है, जिसमें हम देखेंगे कि उस सेम लीड की डिटेल्स है, सेम लीड का रिस्पॉन्स है जिसे अभी अभी हमने अपने सेल्सफोर्स अकाउंट में क्रिएट किया था। सो यहाँ पे हमारे पास है हमारे न्यूली क्रिएटेड लीड का नेम सैम जॉन, उसकी कंपनी का नेम जो हमने एंटर किया था, उसका एड्रेस जो हमने लीड क्रिएट करते वक्त सेल्सफोर्स में एंटर किया था, उसका ईमेल एड्रेस और फ़ोन नंबर। सो बेसिकली दोस्तों, इस ऑटोमेशन को सेटअप करने का जो हमारा फर्स्ट स्टेप था, जो था अपने सेल्सफोर्स अकाउंट में क्रिएट हो रही न्यू लीड्स का जो डेटा है उससे Pabbly Connect में कलेक्ट करना, इस स्टेप को हमने सक्सेसफुली कंप्लीट कर लिया है। तो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं अपनी सेकंड स्टेप की तरफ, जिसमें हम चाहते हैं इस ऑटोमेशन के थ्रू कि जैसे हमारे सेल्सफोर्स अकाउंट में एक न्यू लीड क्रिएट हो तो ऑटोमेटिकली उन डिटेल्स के बेसिस पे हमारे Meistertask में एक न्यू Task Create हो जाए। सो हम माइस्टर में एक न्यू Task Create करने के लिए हम स्क्रॉल करके नीचे आएंगे हमारी एक्शन विंडो पे और चूज ऐप में यहाँ सर्च करेंगे Meistertask. देन ये हमसे पूछ रहा है एक्शन इवेंट, तो यहाँ एक्शन इवेंट में हम सिलेक्ट करेंगे Create Task, क्लिक करेंगे कनेक्ट पे। कनेक्ट पे क्लिक करते ही Pabbly Connect हमसे कह रहा है अपना Meistertask अकाउंट कनेक्ट करने के लिए। सिलेक्ट करेंगे add new connection and then यहाँ हमें एंटर करना है हमारे Meistertask अकाउंट का टोकन। सो आप मुझसे पूछेंगे ये टोकन हम जो है एक्सेस टोकन जो है ये हमें कैसे मिलेगा। सो आप यहाँ नीचे दिए गए इस हेल्प टेक्स्ट को पढ़ सकते हैं। यहाँ लिखा है you can find your access token by log in to your Meistertask account. After log in go to this link under personal access token you can create. So यहाँ पे हम देखेंगे कि मैंने अपने Meistertask अकाउंट में अपने ब्राउजर में ऑलरेडी लॉगिन कर रखा है। अब मैं यहाँ पे जो, जो हेल्प टेक्स्ट में लिंक दी गई है इसे एक न्यू टैब में ओपन करता हूँ और यहाँ पे हम अपने माइस्टर अकाउंट के एपीआई सेक्शन में आ चुके हैं। सो यहाँ पे एपीआई सेक्शन पे आने के बाद हम स्क्रॉल करके नीचे आएंगे और तो यहाँ पे हमें एक ऑप्शन दिखाई देगा पर्सनल एक्सेस टोकन का। इसके नीचे हम क्लिक करेंगे ऐड पे एंड यहाँ देन यहाँ सिलेक्ट स्कोप में हम यहाँ सिलेक्ट करेंगे MindMeister, Meistertask, create user and licence और क्लिक करेंगे and Meistertask read only. Click करेंगे सबमिट पे। तो सबमिट पे क्लिक करते ही अभी अभी हमने अपने माइस्टर अकाउंट पे एक पर्सनल एक्सेस टोकन यहाँ क्रिएट किया है। ये रहा वो टोकन। तो इस टोकन को हम करेंगे कॉपी And then Pabbly Connect में करेंगे इस सेम टोकन को पेस्ट, क्लिक करेंगे सेव पे। तो सेव पे क्लिक करते ही हमने सक्सेसफुली अपना Meistertask अकाउंट और Pabbly Connect इन दोनों को ही आपस में कनेक्ट कर दिया है। Then ये हमसे पूछ रहा है प्रोजेक्ट, और प्रोजेक्ट के नीचे ड्रॉप डाउन में हमें यहाँ तीन प्रोजेक्ट के ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं। तो प्रोजेक्ट में दोस्तों हमें सेलेक्ट करना है वो प्रोजेक्ट जिसमें हम अपने Salesforce में क्रिएट हो रही लीड्स को के बेसिस पे एक न्यू Task Create करना चाहते हैं। तो यहाँ पे मेरे माइस्टर अकाउंट पे मेरे पास तीन प्रोजेक्ट है और उन तीनों प्रोजेक्ट की जो लिस्ट है वो हमें Pabbly Connect में यहाँ दिखाई दे रही है। और मैं चाहता हूँ कि Salesforce इस प्रोजेक्ट में हमारी जो न्यू टास्क है वो क्रिएट हो, तो मैं अपना वो प्रोजेक्ट सेलेक्ट करता हूँ। Then हमसे पूछ रहा है सेक्शन, तो मेरे इस प्रोजेक्ट में तीन सेक्शन है, ओपन, इन प्रोग्रेस और कंप्लीट। तो जो न्यू टास्क है वो मैं किस सेक्शन में क्रिएट करना चाहता हूँ ये हमसे पूछ रहा है, तो मैं चाहता हूँ ओपन में सेलेक्ट क्रिएट हो, तो यहाँ मैं सेलेक्ट करूँगा ओपन। इसके बाद ये हमसे पूछ रहा है टास्क नेम कि जो न्यू टास्क हम अपने Meistertask अकाउंट में क्रिएट कर रहे हैं उसका नाम क्या होगा। तो यहाँ पे फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे उस टास्क को नाम देता हूँ न्यू लीड, एंड then मैं चाहता हूँ कि जो टास्क का नेम है वो आ जाए न्यू लीड के बाद हमारी जो न्यूली जनरेटेड लीड है उसका नेम। सो यहाँ पे हमें मैप करना होगा उस हमारे यूज़र का नेम जिसको एज अ न्यू लीड हमने अपने Salesforce अकाउंट में अभी क्रिएट किया है। सो Salesforce से जो रिस्पॉन्स रिसीव हुआ था उसमें हमें रिसीव हुई थी हमारे लीड की नेम सैम जॉन। अब इस सेम नेम को अब हम मैप करेंगे यहाँ पे इस न्यू लीड के सामने टास्क नेम की फील्ड पे। हम यहाँ क्लिक करेंगे और जो ड्रॉप डाउन में जो जो Salesforce से रिस्पॉन्स रिसीव हुआ है उन रिस्पॉन्सेज में से हमारे लीड का जो नेम है उस नेम को यहाँ पे मैप करेंगे। तो ये कुछ इस तरीके का नेम मैं अपने न्यूली जनरेटेड टास्क को देना चाहता हूँ। Then ये हमसे पूछ रहा है असाइन टू, तो फॉर एग्जांपल असाइन टू में मैं सिलेक्ट करता हूँ Ashmita. And then task note कि जो न्यू टास्क हम क्रिएट कर रहे हैं Meistertask अकाउंट में उसका नोट क्या होगा। तो जो नोट है वो मैं कुछ इस तरीके का देता हूँ। ओके, तो कुछ इस तरीके का टास्क नोट जो है नोट जो है वो मैं क्रिएट करना चाहता हूँ अपने Meistertask में। सो यहाँ पे हमारे पास है तीन फील्ड मैंने क्रिएट किया है, जो कहते यहाँ पे जो नोट है वो कहता है new lead generated in Salesforce. And then यहाँ पे हमें एंटर करना है जो न्यूली जनरेटेड लीड है Salesforce में उसका नेम, ईमेल और फ़ोन नंबर। तो यहाँ पे उस, उन डेटा को एंटर करने के लिए हम सेम मैपिंग का प्रोसेस फॉलो करेंगे। सिंपली नेम के सामने दी गई इस फील्ड पे यहाँ क्लिक करेंगे और नीचे ड्रॉप डाउन से जो हमें Salesforce से रिस्पॉन्स रिसीव हुआ है वहाँ से हमारे लीड के नेम को मैप करेंगे। सेम प्रोसेस फॉलो करेंगे ईमेल एड्रेस के लिए। हम यहाँ पे ईमेल के सामने क्लिक करेंगे और नीचे ड्रॉप डाउन से जो उसका एंटर किया गया न्यूली जनरेटेड लीड का जो ईमेल एड्रेस है उसे मैप करेंगे। And then phone number. So mapping का जो प्रोसेस है दोस्तों, ये एक डायनामिक फील्ड से जो, जो, जो डेटा हमने यहाँ पे मैप किया है ये डायनामिक डेटा होता है, यानी कि हमारे Salesforce अकाउंट में क्रिएट हो रहे हर न्यू लीड की जो डिटेल्स है, जो डेटा है, उसका नेम, उसका ईमेल एड्रेस, उसका फ़ोन नंबर, ये सारी चीज़ें हमें यहाँ पे Pabbly Connect में रिसीव होगी। एंड then same her new task के लिए उस न्यूली जनरेटेड लीड का जो डेटा है वो यहाँ पे एंटर हो जाएगा। यानी कि हर लीड के लिए जो डेटा है, जो हमारा नेम है, ईमेल एड्रेस है, फ़ोन नंबर है, ये चेंज होगा।
सो यहाँ पे जो टास्क नोट था वो हमने क्रिएट कर लिया है। Then ही हमसे पूछ रहा है लेबल आईडी, तो लेबल आईडी मैं सेलेक्ट करता हूँ सेल्सफोर्स लीड। ड्यू डेट और स्टेटस जो है ये मैंडेटरी नहीं है, तो इसे मैं फिलहाल के लिए इग्नोर करता हूँ और क्लिक करेंगे save and send test request पे। तो save and send test request पे क्लिक करते ही हमें यहाँ पे एक रिस्पॉन्स रिसीव हुआ है जो कि हमें एक पॉजिटिव रिस्पॉन्स दिखाई देता है। ये रिस्पॉन्स हमें बताता है कि जो डिटेल्स, जो डेटा हमने यहाँ पे ऐड किया था, इन डिटेल्स के बेसिस पे हमारे Meistertask अकाउंट में एक न्यू Task Create हो चुका है। तो चलिए दोस्तों, अब हम डायरेक्टली चलते हैं अपने Meistertask अकाउंट पे। और जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं वो सेम प्रोजेक्ट जो हमने सेलेक्ट किया था सेल्सफोर्स, इस सेम प्रोजेक्ट में हमारे पास एक यहाँ पे न्यू Task Create हो चुका है। इस टास्क का नेम है new lead Sam John. So same name new जो हमने यहाँ पे दिया था। Then हम इस टास्क को ओपन करके देखते हैं, तो यहाँ पे इस टास्क के डिस्क्रिप्शन में, में है वो सेम नोट जो हमने यहाँ पे एंटर किया था Pabbly Connect में। सो यहाँ पे हमारे पास है description new lead generated in Salesforce. तो हमारे पास है हमारे लीड का नेम, उसका ईमेल एड्रेस और उसका फ़ोन नंबर। सो बेसिकली दोस्तों, हमने इस वीडियो में जो सिंपल सा ऑटोमेशन सेटअप किया है जिससे हमने सेल्सफोर्स और Meistertask इन दोनों का आपस में कनेक्ट किया है, ये जो ऑटोमेशन है सक्सेसफुली काम कर रहा है। तो चलिए अब क्यों ना इस ऑटोमेशन को सेटअप तो कर लिया है हमने, अब इस ऑटोमेशन को एक बार न्यू रियल टाइम में टेस्ट करके देखा जाए। वापस आते हैं हम सेल्सफोर्स पे और यहाँ एक न्यू लीड जनरेट करते हैं। आते हैं लीड्स के सेक्शन पे, न्यू। तो यहाँ पे एंटर करता हूँ मैं यूज़र की details, for example Michael Karas, और we can say यहाँ पे है एलेक्स जेम्स। एलेक्स जेम्स है हमारे यूज़र का नाम, एलेक्स जेम्स। Then add करते हैं कंपनी, फॉर एग्जांपल इस बार है magnet brains. Magnet brains company है, एलेक्स जेम्स हमारे लीड का नेम है, उसका फ़ोन नंबर, ईमेल एड्रेस और एड्रेस यहाँ पे हम एंटर कर चुके हैं। क्लिक करेंगे सेव पे। तो सेव पे क्लिक करते ही अभी अभी एलेक्स जेम्स इस नाम की एक न्यू लीड हमारे सेल्सफोर्स अकाउंट में क्रिएट हो चुकी है। अब हम देखेंगे दोस्तों कि सेम लीड के क्रिएट होते ही ऑटोमेटिकली एक न्यू टास्क हमारे Meistertask अकाउंट में क्रिएट हो जाएगा, वो भी कुछ मिनटों में। और यहाँ पे हमें कुछ मिनटों का वक्त इसलिए लगता है दोस्तों क्योंकि हमारे इस ऑटोमेशन का जो ट्रिगर है वो एक पोलिंग बेस्ड एप्लीकेशन है जो अपने रिस्पॉन्सेज, अपना डेटा सेंड करने के लिए पाँच से छः मिनट का वक्त ले सकता है। तो यहाँ अगर आपके रिस्पॉन्सेज, आपका रिजल्ट आपको इंस्टेंटली ना मिले तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप पाँच से छः मिनट वेट करें और आप देखेंगे कि आपको आपके रिस्पॉन्सेज रिसीव हो जाएंगे। तो हम यहाँ कुछ मिनट वेट करते हैं। और जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं वो सेम लीड जिसे हम अभी अभी हमने अपने सेल्सफोर्स अकाउंट में क्रिएट किया था एलेक्स जेम्स, इस सेम नेम के साथ हमारे Meistertask में एक न्यू Task Create हो चुका है, न्यू लीड एलेक्स जेम्स। इस टास्क को हम ओपन करके देखेंगे तो यहाँ पे हमारे पास है उस सेम यूजर का नेम, सेम लीड का नेम, सेम ईमेल एड्रेस जो हमने लीड क्रिएट करते वक्त एंटर किया था और सेम फ़ोन नंबर।
यानी कि हमने देखा दोस्तों कि इस पूरे ऑटोमेशन को जो हमने इस वीडियो में सेटअप किया है, इसे रियल टाइम में टेस्ट करके देखा कि जो पूरा ऑटोमेशन है सक्सेसफुली काम कर रहा है, जिसकी हेल्प से हम अपने Salesforce अकाउंट में क्रिएट होने वाली लीड्स के बेसिस पे अपने माइस्टर पे एक न्यू Task Create कर सकते हैं। तो चलिए अब हम वापस आते हैं Pabbly Connect पे और यहाँ के एक बार ब्रीफ में समझते हैं कि हमने इस ऑटोमेशन को कैसे सेटअप किया। तो सबसे पहले हम आए Pabbly Connect पे और यहाँ के अपने हमने अपना Salesforce अकाउंट और Pabbly Connect इन दोनों को आपस में कनेक्ट किया। उसके बाद हम गए हमारे Salesforce अकाउंट पे और वहाँ जाके एक टेस्ट लीड, एक डमी लीड जनरेट की, ताकि उस नई जनरेट हो रही लीड के जो डेटा है उसे हम Pabbly Connect में कलेक्ट कर सकें। एंड then उस सेम डेटा को सेंड किया Meistertask को, ताकि हम Meistertask में उस हमारे न्यू लीड के बेसिस पे एक न्यू Task Create कर सके। तो सिर्फ यही एप्लीकेशंस नहीं दोस्तों, Pabbly Connect की हेल्प से आप मल्टीपल एप्लीकेशंस को एक दूसरे के साथ इंटीग्रेट कर सकते हैं और अपने बिजनेस को ऑटोमेट कर सकते हैं। और हाँ, एक और ज़रूरी बात, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगी जिस पर क्लिक करके आप इस सेम वर्कफ्लो को अपने Pabbly Connect अकाउंट पे क्लोन कर सकते हैं और इस वर्कफ्लो को फ्री में यूज़ कर सकते हैं।
किसी भी तरीके के हेल्प, फीडबैक या क्वेरीज के लिए आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं forum dot Pabbly dot com पर। अगर आज का ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और ऑटोमेशन और इंटीग्रेशन से रिलेटेड ऐसे ही कुछ ऑसम वीडियोस के लिए Pabbly Hindi को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें। सो आज के इस वीडियो के लिए इतना ही दोस्तों, thank you.